हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है LD player Android gaming emulator कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है ldplayer. इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ldplayer का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको होम पेज में ही दिख जाएगा ldplayer 9। यहाँ पे आपको 9 डाउनलोड करने के लिए दिख जाएगा। यहाँ से आप ldplayer 4 डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोनों वर्जन के लिए यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अब यदि आप ldplayer 4 डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके डाउनलोड करके आप इंस्टॉल कर सकते हैं। यदि 4 चाहिए तो आप आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। इसके रिगार्डिंग मैं पहले वीडियो बना के रखा हूँ, वो वीडियो देख के ldplayer 4 आप इंस्टॉल कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं ldplayer 9 के बारे में। यहाँ पे आपको दिख जाएगा 9 डाउनलोड करने के लिए। इसके नीचे यहाँ पे स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा 1 4 और बेटर एंड इवर, यहाँ पे आपको सारा दिख जाएगा। इसके नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा फास्टर हाई स्मूथर, यानी हाई एफसीपी यहाँ पे आपको दिख जाएगा। इसके नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा पावरफुल लाइट, यहाँ पे आप गेम अच्छी तरह से खेल सकते हैं, पहले के मुकाबला यहाँ पे ज्यादा फास्टर दिया है। तो ये चीजें यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो ldplayer 9 डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा और आपके केस में भी ये डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। मान लीजिए आपके केस में भी यहाँ पे क्लिक करने से डाउनलोड नहीं होता है तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आपको दिख रहा है प्रीवियस वर्जन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा ldplayer 9। इसके नीचे भी देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा डाउनलोड ldplayer 9। इसके ऊपर भी आप क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, वो पाथ सेलेक्ट कर लेना है जहां आप इसको डाउनलोड करना चाहते हो वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ये EXE डाउनलोड हो जाएगा। यदि आपके केस में यहाँ पे डाउनलोड नहीं होता है तो यहाँ पे रिट्राई दिख रहा है, इसके ऊपर आप क्लिक करके इसको दोबारा डाउनलोड कर सकते हैं। ऑटोमेटिक डाउनलोड स्टार्ट नहीं होता है तो डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रॉपर्टी दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा अनब्लॉक। यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर आप क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर ही क्लिक करके आपको इंस्टॉल करना है। इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको इंस्टॉल दिख जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ पे डायरेक्ट इंस्टॉल पे क्लिक करके इंस्टॉल नहीं करना है। आपको क्या करना है, यहाँ पे कस्टमाइज दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक और ऑप्शन दिख जाएगा, यानी आप कहाँ पे इंस्टॉल करना चाहते हैं वो पाथ यहाँ पे आपको दिख जाएगा। अब आप जिस भी ड्राइव के अंदर आप इंस्टॉल करना चाहते हैं वो ड्राइव यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे ब्राउज दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप जिस भी ड्राइव के अंदर आप इसको इंस्टॉल करना चाहते हैं वो ड्राइव आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपको कौन सा ड्राइव के अंदर इंस्टॉल करना है वो ड्राइव यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा और उस ड्राइव के अंदर यदि किसी फोल्डर के अंदर इंस्टॉल करना चाहते हैं वो फोल्डर सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे वो पाथ दिख जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इंस्टॉल नाउ दिखेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से ऑटोमेटिक इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। अब मान लीजिए किसी केस में यहाँ पे स्टक हो जाता है, इंस्टॉल नहीं होता है, यहाँ पे किसी परसेंटेज पे आके ये रुक जाता है, उस केस में आपको क्या करना है, इसको कैसे सॉल्व करना है, इसके रिगार्डिंग मैं पहले वीडियो बना के रखा हूँ। इसका आई बटन पे आपको उसका वीडियो मिल जाएगा, वो वीडियो देख के आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे इस तरह से विंडो आ जाएगा। यदि आपके केस में भी यहाँ पे ट्राई नाउ आता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ट्राई नाउ के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से यह विंडो ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे भी फिर से परसेंटेज चलना शुरू हो जाएगा। यदि यहाँ पे भी आपके केस में कहीं पे स्टक हो जाता है, किसी परसेंटेज पे आके यहाँ पे रुक जाता है, तो आपको आई बटन पे इसका वीडियो मिल जाएगा। वो वीडियो देख के आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। यहाँ पे क्या होता है, फर्स्ट टाइम यहाँ पे थोड़ा टाइम लेता है। क्या होता है, यहाँ पे कुछ फाइल डाउनलोड होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे वेट करना है। आपके नेट के स्पीड पे डिपेंड करेगा कितना टाइम लगेगा। कंप्लीट होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब यदि आप कोई गेम डाउनलोड करना चाहते हैं, इंस्टॉल करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको गेम दिख जाएगा, यहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। यदि आप बाद में भी इंस्टॉल करना चाहते हैं तो इसको आप यहाँ से क्लोज कर दीजिएगा, इसको आप बाद में भी इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए अब आपको क्या करना है, इसको मिनिमाइज कर देना है। मिनिमाइज करने के बाद आपको क्या करना है, यदि आप इस ईएक्सी को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, यानी तो इसको यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसको डिलीट भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको डेस्कटॉप पे दो शॉर्टकट आइकन दिख जाएगा, एक ld player 9 का शॉर्टकट आइकन दिख जाएगा, एक मल्टीप्लेयर के लिए दिख जाएगा, यानी यहाँ पे मल्टीप्लेयर आप क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको यहाँ से आपको ओपन कर लेना है। चलिए अब आपको यहाँ पे मैं बड़ा करके दिखा देता हूँ। चलिए अब आपको यहाँ पे कुछ सेटिंग दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख रहे हैं डैश डैश दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। पिंग टू विंडो कर सकते हैं, यहाँ पे डिस्प्ले फ्रेम रेट आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। सेटिंग करना है तो यहाँ से कर सकते हैं, इन्फॉर्मेशन देखना है तो यहाँ से कर सकते हैं। कोई अपडेट आता है उसको अपडेट करना है, बिना अनइंस्टॉल किए हुए आप इसको अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप अपडेट कर सकते हैं। अबाउट अस पे क्लिक करके इसका वर्जन चेक कर सकते हैं। चलिए अब आपको मैं सेटिंग पे क्लिक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको सेटिंग पे क्लिक करना है, सेटिंग पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा।
अब आपको यहाँ पे मोड दिख जाएगा, टैबलेट मोड दिख जाएगा, मोबाइल मोड दिख जाएगा, अल्ट्रा मोड दिख जाएगा। कस्टमाइज करना चाहते हैं तो कस्टमाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप अपने हिसाब से कौन सा रेजुलेशन रखना है, आपके सिस्टम के कॉन्फ़िगर के हिसाब से यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है, उसके हिसाब से यह परफॉर्मेंस काम करता है। यदि अच्छा होगा तो हाई डेफिनेशन रख सकते हैं, यदि low and pc है तो यहाँ पे लो रखना है। आपके केस में सीपीयू कितना है, कितने कोर का है, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं। रैम कितना है, यहाँ पे आप अपने हिसाब से रैम सेलेक्ट कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं, मैनेज डिस्क कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारा सेटिंग आपको दिख जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको मॉडल दिख जाएगा, यहाँ से आप मॉडल सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ से आप गेम सेटिंग कर सकते हैं, यहाँ से आप एफसीपी सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि ज्यादा एफसीपी होगा तो यहाँ पे आप एफसीपी सेलेक्ट कर सकते हैं। 120, 150 जितना एफसीपी है उसके हिसाब से यहाँ पे आप एफसीपी भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यह नया फीचर यहाँ पे ऐड किया है। आपके केस में जितना मॉनिटर होगा उसके हिसाब से यहाँ पे आप एफसीपी भी सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आप enable high frame rate enable करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इनेबल कर सकते हैं। इसी तरह यहाँ पे आपको ऑडियो सेटिंग करने के लिए दिख जाएगा, यहाँ से ऑडियो सेटिंग कर सकते हैं, यहाँ से आप नेटवर्क सेटिंग कर सकते हैं, यहाँ से शॉर्टकट सेटिंग कर सकते हैं, यहाँ से वॉलपेपर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप वॉलपेपर भी चेंज कर सकते हैं। अदर सेटिंग करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। जो भी आपको इनेबल डिसेबल करना है यहाँ पे आप अपने हिसाब से इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे भी आपको सेटिंग का आइकन दिख जाएगा, यहाँ से भी क्लिक करके डायरेक्ट आप ये सेटिंग पे जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आप कीबोर्ड का सेटिंग कर सकते हैं, यहाँ से आपको कीबोर्ड सेटिंग करना है तो यहाँ से आप कीबोर्ड का सेटिंग कर सकते हैं। किसी गेम का कीबोर्ड के लिए आपको सेटिंग करना है तो यहाँ से क्लिक करके आप कीबोर्ड का सेटिंग कर सकते हैं। ऑडियो कम ज्यादा करना होगा तो यहाँ से प्लस पे ज्यादा कर सकते हैं, माइनस पे क्लिक करके कम कर सकते हैं। फुल स्क्रीन करना है तो यहाँ से कर सकते हैं, या नहीं तो शॉर्टकट की भी होता है, एफ इलेवन से क्लिक करेंगे तो ये फुल स्क्रीन हो जाएगा, दोबारा एफ इलेवन प्रेस करेंगे तो ये छोटा हो जाएगा। तो इस तरह से भी आप इसको फुल स्क्रीन कर सकते हैं। इसके बाद यदि आप कोई गेम खेलते हैं उसको आपको रिकॉर्डिंग करना है तो यहाँ से क्लिक करके आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, या नहीं तो कंट्रोल एट दबा के आप यहाँ से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आपको प्लस पे क्लिक करके मल्टीपल बनाना है तो यहाँ पे मल्टीपल क्रिएट कर सकते हैं, यहाँ पे और भी ज्यादा क्रिएट कर सकते हैं। न्यू क्रिएट करना है तो यहाँ पे न्यू पे क्लिक करके क्रिएट कर सकते हैं, न्यू ld player पे क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको नया दिख जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेटिंग कर सकते हैं, आपको क्या करना है उसके हिसाब से यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करके इसको नया ldplayer भी क्रिएट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक कर सकते हैं। ऑप्टिमाइज करना है तो यहाँ पे से क्लिक करके आप इसका सेटिंग कर सकते हैं। यहाँ पे भी आपको बहुत सारा डिटेल दिख जाएगा, तो यहाँ से आप मल्टीपल क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद यदि आपने कहीं से एंड्रॉइड ऐप डाउनलोड किए हैं उसको आप इंस्टॉल करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, वो पाथ सेलेक्ट कर लेना है जहाँ आपने ऐप डाउनलोड किया है वहाँ पे आपको वो ऐप सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे ओपन पे क्लिक करके इसको इंस्टॉल कर लेना है। यदि आपको ट्रिम करना है तो यहाँ से आप ट्रिम कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। यदि आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करना है तो यहाँ से आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पे और भी ज्यादा ऑप्शन दिख जाएगा, यहाँ पे आपको सारा डिटेल दिख जाएगा। बैक जाना होगा तो यहाँ से आप बैक जा सकते हैं, यदि स्टॉप करना होगा तो यहाँ से कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा, यहाँ पे भी सेटिंग दिखेगा। यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो इसका एंड्रॉइड का सेटिंग दिख जाएगा। यहाँ से आप एंड्रॉइड का सेटिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिख जाएगा अबाउट, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अबाउट उसके बारे में दिख जाएगा क्या है, यहाँ पे आपको सारा डिटेल दिख जाएगा।
अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा एंड्रॉयड वर्जन 9, तो यहाँ पे आपको एंड्रॉयड वाला 9 वर्जन भी दिख जाएगा। तो यहाँ से आप कंफर्म हो सकते हैं एंड्रॉयड कौन सा है या नहीं है, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा इसके बारे में और भी ज़्यादा डिटेल यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। इसके बाद ld player store पे जाना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप ld player store पे जा सकते हैं। जो भी गेम आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ से गेम डाउनलोड कर सकते हैं। अदर ऐप डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा भी यदि आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको प्ले स्टोर भी दिख जाएगा। यहाँ से भी क्लिक करके आप कोई भी ऐप डाउनलोड करके इंस्टॉल करके खेल सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से जो भी ऐप या गेम या कुछ भी एंड्रॉयड से रिलेटेड किसी भी पीसी या लैपटॉप के अंदर आप यूज करना चाहते हैं, या चाहे low and pc हो चाहे हाई एंड पीसी हो, उसके अंदर आप इसके थ्रू खेल सकते हैं। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर लीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.